दोस्तों यदि आपका YouTube चैनल monetize नहीं हुआ है अभी तक, यानि अभी आपने अपने चैनल स्टार्ट किया है, monetize आगे जाके होगा, तो ये वीडियो पहले देख लेना, ताकि आपको कोई भी problem नहीं आए, क्योंकि ज़्यादा तर जो YouTube पे समझ्या आती है, एक YouTuber के साथ वो आती है, उसकी monetization को लेकर, उसके adsense को लेकर, तो मैंने कुछ problem से, जो मैं लोगों की दीरे-दीरे-दीरे solve करता रहता हूँ, मैंने उसकी पूरी list बनाई है, कि ये problem क्यों आती है, और कैसे आती है, इस वीडियो में मैं आपको सारी knowledge देने वाला हूँ, अगर ये वीडियो आपने पूरा देख लिया, और आपका चला भी monetize नहीं है, तो जब वो चनल monetize होगा, आपको कभी भी कोई दिक्कत में आएगी, और जिंदगी में कभी भी आपका चनल demonetize भी नहीं होगा, तो वीडियो बहुत knowledgeable बनाए, इसको अभी से like कर दीजेगा, चैनल पे पहली बा जो प्रॉबलम आती है, एडसेंस को लेकर, वो यह आती है कि हम एडसेंस बनाई कब, हर लादमी पूछता है, सर मोनेटाईज तो एडसेंस होता है, एडसेंस हमें कब बनाने है, तो देखें, सिंपल सा फंड है, जब भी आप यूट्यूब चल अपना create करते हो, उस पर कोई चैनल था आपका, वो चैनल बंद हो गया, किसी भी कंडिसेंस पहले से, तो आपको पुराना वाला एडसेंस भी वहाँ पर यूज कर पाऊगे, और अगर पुराना नहीं है कोई भी, तो आप नया बना पाऊगे, लेकिन सबसे पहले आपको अपने चैनल पर 1000 सब्सक् 16-year के और आपका चैनल काफी अच्छा चल गया, आप मोनेटाइज होने वाला है, तो मैं आपको बता दू, एडसेंस बनाने के लिए, एडसेंस का अप अकाउंट बनाओगे, तो मिनिमम एज 18 होना चाहिए, लेकिन अगर माल लीजे आपके 18 से कम है, माल लीजे आप 16, 15 है तो घर में किसी और के नाम से ही बनाना पड़ेगा और उसी एडसेंस को आप अपने यूट्यूब चैनल से लिंक कर पाऊगे, अब कुछ लोग क्या करते है, 18 से कम होते हैं, वो बना लेते हैं, तो मैं आपको बता दू, समस्य क्या आती है, बाद में जब ID verification होता है, तो व मेरे घर का address है, एक नाम और एक address पर एक ही एडसेंस बन सकता है, दूसरा एडसेंस नहीं बन सकता, इस गर में पाँच फेमिली ओंबर रहते हैं, तो पाँज एडसेंस के डसिंस होते हैं, एक बार अगर मैं अपने यूगंदर सैने के नाम से एडसेंस बना लिया, वेरिफ पर चार सल पहले आपने कोई बनाया था चलाया था मजाक मजाक में चला लिए चनल वो चनल बंद हो गया आप बूलगई अपना अब आप जब नया चल बनाते हो और नया एडसेंस बनाने का ट्राई करते हो तो यूट्यूब आपको पकड़ लेता है आपके नाम से और आपके अड्रस से और वो कहता है कि आपके पास तो पहले से ही एक एडसेंस बना हुआ है तो भई पहले से बना हो तो पहले वाला यू अब आती है यहाँ पे नेम की बात, तो होता क्या है, कि हम जब भी एडिसन्स बनाते हैं, वहाँ पर हमें अपना नेम और एडरेस भरना होता है, तब हमारे घर पे एक एनवलफ आता है, बताऊंगा एनवलफ का क्या मेंटर है, तो इसमें एक में गलती हो जाती है, कुछ लो माल लीजे, आपका जो चैनल है, उसका नाम है, फाइनेंस मास्टर, और आपने माल लीजे, अपना ओरिजनल लेम जो आईडी के अंदर है, वही डाले, एक चीज और मैं आपको बता दू, यहाँ पर आती है, आईडी की प्रॉब्लम, देखो अभी कुछ दिन पहले एक प् और दोनों ही तरीके mandatory है, दो तरीके से अडेसेंस को verify के दाता है, एक तरीका है ID verification का, और दूसरा है address verification का, प्रॉसेस क्या बताता हूँ, ID verification में आपको आपकी ID online AdSense में submit कर रही पड़ती है, वो आपका passport हो सकता है, driving license हो सकता है, voter ID card हो सकता है, या फिर pen card हो सकता है, आधार card acceptable नहीं है यह ध्यान रखना आदार card से आप AdSense को verify नहीं कर सकते आप दूसरा होता है address verification address verification आपके घर पे एक envelope आता है उसमें गुप्ट code होता है उस code को आपको AdSense पे fill करना पड़ता है उससे आपका address verification हो जाता है कि यहां जो बंदे जीजे आपके पास एक voter ID card है और एक आधार card है अभी फिलाल इतने ही document है तो आपको बता दू आपको pen card भी बनवाना ही पड़ेगा pen card बहुत ज़्यादा जरूरी है mandatory है तो अब क्या कर सकते हैं आपके पास दो कागज है फिलाल अभी एक problem मैंने solve कि एक बंदेक पर दो कागज थे आधार card था और वोटर ID card था अब आधार card जो है उससे तो भी एडसेंस वेरिफाई होता नहीं है होता है या तो pen card से या तो passport से या तो DL से तो वोटर ID card मुझे दे दिया कि सर मेरे पास फिलाल एक ही डोकुमेंट है वोटर ID card जिससे मैं verify करवा लेता हूं हमने क्या किया वोटर ID से verify कर दिया AdSense को AdSense verify हो गया अब क्या है उसने कहा कि मुझे pen card भी बनवाने पैन कारड बनवाने के लिए आधार कारड जरूरी होता है यहां पर दिक्कत यह थी कि आधार कारड और वोटरII ID card में नेम में जो सरनेम होता है उसकी spelling में मिश्टेक थी अब इसस्ति फर्वीजा के जिए जो नाम था उस नाम से बन गया AdSense को, तो verify करने के बाद, आप AdSense में name change नहीं कर सकते, पहले ही कर सकते हो, एक बार verify हो गया, आपने अपना जो pin आया, घर पो डाल दिया, फिर नहीं होगा change, तो आप check करें, कि आप जो भी document से verify कर रहे हो, आधार कार में हो same name है या pain card में हो same name है नहीं, क्योंकि pain card आपका आ problem हो सकती है, यह चीज है, अब आप सहथ clear समझ के होंगे, इसके लावा बात करते हैं bank account की, देखे, AdSense का पैसा एक bank account में आएगा, बहुत सारे लोगों को confusion होती है, कि bank account saving or current हो, bank account कोई व्योज से कोई मतलब नहीं है, आप तो यह रखे, कि जिस बंदे के नाम से आपको पै facility नहीं देती, जो local banks होती है, तो आप जब भी bank account में अपना account है, वो open कर रहा है, जब भी आप bank account open करवाते हैं, तो आप देखें कि यह bank आपको swift code की facility देती है, नहीं है, अगर देती है, तो ही आप इसमें पैसा मंगवा पाएंगे, AdSense का, इसके लावा एक और problem आती है, कि भाई हमारे घर पे लिफापा कब आएगा, तो मैं आपको बता दू, AdSense के अंदर, देखें, YouTube के अंदर की बात नहीं कर रहा, AdSense के अंदर, जब 10$ आपके AdSense के home page पे अपडेट हो जाएंगे, उसके बाद वो envelope भेजते हैं महा से, और वो envelope आपके घर पे आता है, उसमें forward हो जाते, कुछ लोग क्या करते, उनके white studio में 10$ complete हो जाते, मिरको आके सवाल पूछते, Instagram पे skin sort बेज के, कि सर हमारे 10$ देखो, white studio में हो गये, लेकिन envelope नहीं बेजा, भाई, home page पे AdSense में update होने चाहिए, अब बैक अकाउंट के बारे मैं आपको बताई दिया, अब यहां प तो जिसके अकाउंट में पैसा आ रहा है, टैक्स उसी पर लगेगा, क्योंकि government तो उसी की income मांगेगी, तो सबसे अच्छा तरीका है कि उल्जे चक्कर में पढ़ो ही मत, जिसके नाम से AdSense है, उसी का नाम का account यूज करो, आपको life में ज्यादा headache लेने की ज़रूत नहीं है simple सा काम करो, जितना ज्यादा उल्जोगे उतनी problem create हो जाएगी, अब यहाँ पे बात आती है, कि देखे, AdSense से YouTube भी monetize करवाते हैं, website भी करवाते हैं, ब्लोग भी करवाते हैं, तो कुछ लोग पूछते हैं कि सर, एक ही AdSense में हम कितने channel monetize करवा सकते हैं, तो आप एक channel से कि ने भी channel monetize करा सकते हो, मैं एक AdSense account से, मैं योगंदर सैनी हूँ, मेरा AdSense account है, मेरे चार channel है, मैं चाहूं तो चारों को एक ही AdSense लगा सकता हूँ, और चारों monetize रहेंगे, चारों के पैसे खटे होके, एक AdSense में आ जाएंगे, और मेरे वैग अकॉड में पहुँच जाए AdSense से आप अपना website, blog और YouTube चनल भी link कर सकते हो, लेकिन सर्त यह है कि YouTube के लिए अलग mentor tree monetize की, यहां पे आपको अलग से monetize कराना पड़ेगा, और website, blog के लिए आपको अपने AdSense को अलग से approval लेनी पड़ेगी, बट आप एक AdSense ही रखना है, तो उससे सब कुछ link कर सकते हो, इसके लावा एक और दिक्कत आती है, और वो आती है, reuse content की, कि AdSense में क्या करते हैं, जब हम YouTube चनल बनाते हैं, तो हम बहुत सारा ऐसा content अपने चनल पे डाल लेते हैं, जो हमने नहीं बनाया होता, हम कहीं से copy कर लेते है content को, अब हमारे उपर कोई corporate strike आता नहीं है, तो हमें लगता है कि जब कोई corporate strike हमें दे ही नहीं रहा, तो हमारा चनल मोनिटाइज हो जाएगा, लेकिन YouTube के पोलीस है कि अगर आपके ऊपर कोई भी corporate strike नहीं है, फिर भी आपका content आपका खुद का नहीं है, तो reuse content policy की problem आएगी, और उसकी वज़े से आपके चनल को monetize नहीं किया जा आप अपने चनल पर कोई भी ऐसी वीडियो न डाले जिससे आपको community guideline की problem आ जाए, अगर community guideline strike आपके चनल पर है, और आपके चनल पर है कजर सब्सक्काइबर चलाएगा घंटे भी पूरे हो गए, तो भी आपके चनल को monetize नहीं किया जाएगा, जब तक को strike नहीं अटे, वीडियो क्रियेट करें, वीडियो क्रियेट करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, इसके अलावा एक और भी policy है कि जो voice है, जो voice आप अपनी वीडियो में डाल रहे हैं, वो text to speech voice ने, computer generated voice जो होती है, उसको YouTube monetize नहीं गरता है, तो ये AdSense के कुछ नियम थे, जो मैंने आपको खुल के आज बता दिये, अगर आपका चल मोनेटाइज नहीं है, और ये वीडियो आपके पहले देख लिए, तो शायद आपके बहुत काम आएगे, आप कोई भी गलती नहीं करोगे, और आप हमेशा YouTube से पैसे कमातर होगे, आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी, फिर भी अगर आपका कोई सवाल रह जाते हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखके बताइए, अगले वीडियो में मैं ट्राइगा कि उस सवाल का भी आपको सोलोसन मिल जाए, ये वीडियो पसंद आए, लाइक कीजेगा, शेर कीजेगा, चैनल में पहली बा